साथियों कोरोना संकट ने अपना सबसे बड़ा संदेश अपना सबसे बड़ा सबक हमें दिया है हमें सिखाया है और एक प्रकार से उस रास्ते पर चलने के लिए हमारा दैशा अंदिरदेश किया है और वो रास्ता क्या है वो दिशा क्या है इस कोरोना संकट से हमने अनुभों में पाया है कि अब हमें आत्म निर्भर बनना ही पड़ेगा बिना आत्म निर्भर बने ऐसे संकटों को जेल पाना भी मुश्किल हो जाएगा गाउं अपने स्तर पर अपनी मुलभूत आवशक्ताओं के लिए आत्म निर्भर बने जिला अपने स्तर पर राज अपने स्तर पर और इसी तरह हमारा ये पूरा हिंदुस्तान कैसे आत्म निर्भर बने अपनी आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए हमें कभी भी बाहर का मुहूं नहीं देखना पड़े ये तै करने का ये सबक हमें सिखा है भारत में ये विचार सद्यों से रहा है लेकिन आज बदली हुई परिस्थितियों ने हमें फिर से याद दिलाया है आत्म निर्भर बनो आत्म निर्भर बनो आत्म निर्भर बनो हमारे देश की ग्राम प्रण्चायतों की इसमें बहुत बड़ी भूमिका है मजबुत पंचायत है आत्म निर्भर गाउं का भी आधार है और इसलिए पंचायत की व्यवस्ता जितनी मजबुत होगी उतना ही लोग तंत्र भी मजबुत होगा और उतना ही विकास का लाब आखरी छोर पर बैठा हुआ उस सामान्य व्यक्ति तक पहुँचेगा साथियों इसी सोच के साथ सरकाम ने पंचायती राज से जुड़ी व्यवस्ताओं को इंफरस्ट्रक्चर को आधुनिक बनाने के लिए निरंतर काम किया है वरना पांच-छे साल पहले एक दोर भूबी था जब देश की सो से भी कम पंचायते ब्राड बैंट कनेक्टिविटी से जुड़ी थी आज सवा लाग से जादा पंचायों तो तक ब्राड बैंट पहुँच चुका है इतना ही नहीं गावों में कॉमन सर्विस सेंटरों की संख्या भी तीन लाग को पार कर रही है सरकार ने भारत में ही मोबाइल बनाने का जो अभियान चलाया हुआ है उसी का नतीजा है कि आज गाव गाव तक कम किमत वाले स्मार्ट फोन पहुँच चुके हैं ये जो आज इतने बड़े पहमाने पर वीडियो कांफरेंस हो रही है लाखों लोग जुड़े हैं इसमें इन सारी बातों का बहुत बड़ा योगदान है